नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपनी इस यूट्यूब चैनल में। भारत के इतिहास से बार बार पूछे जाने वाले प्रश्नों पर हम लोग चर्चा कर रहे थे, जिसके अंतर्गत मैं रोज 10 क्वेश्चन लेता हूं और प्रत्येक क्वेश्चन को डिटेल में एक्सप्लेन करके बताता हूं। तो आप लोग जो है वीडियो को आखिर तक देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न यहाँ मैंने लिया है, मोहनजोदड़ो शब्द का एक अर्थ मृतकों का टीला है। तो आपसे काफ़ी बार पूछा गया है कि मृतकों का टीला किस सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल का दूसरा नाम है। तो ये काफ़ी बार पूछा गया है कि मोहनजोदड़ो शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है, मृतकों का टीला। आपको बताना है कि ये जो मोहनजोदड़ो है यह किस भाषा का शब्द है, मतलब कि मोहनजोदड़ो जिसका अर्थ निकलता है मृतकों का टीला हिंदी में, तो ये जो शब्द है किस भाषा का शब्द है ये आप लोगों को बताना है। उर्दू दिया हुआ है, पंजाबी दिया हुआ है, सिंधी दिया हुआ है, हिंदी दिया हुआ है। तो देखिए जो मोहनजोदड़ो है ये आज का जो पाकिस्तान है, पाकिस्तान में जो सिंध प्रांत है वहां पर लरकाना जिला है, सिंध प्रांत में एक लरकाना जिला है, तो वहां पर ये प्राप्त हुआ है जो सिंधु नदी के तट पर मोहनजोदड़ो। इसकी खोज कब हुई थी? तो सन 1922 में राखाल दास बनर्जी द्वारा इसकी खोज की गई थी। तो यहाँ पर ये जो मोहनजोदड़ो शब्द है यह किस भाषा का शब्द है? तो देखिए उर्दू पाकिस्तान की ऑफिशियल लैंग्वेज है। उसके बाद जो पंजाबी, वो पाकिस्तान का जो पंजाब वाला जो प्रांत है वहाँ पर पंजाबी बोली जाती है, सिंध प्रांत में सिंधी बोली जाती है, और जो उर्दू है वो काफ़ी हद तक हिंदी से मिलती जुलती है, तो भाषा में कोई उतना ज़्यादा फर्क देखने को नहीं मिलता है। तो चूंकि ये जो मोहनजोदड़ो सिंधु घाटी सभ्यता पूरा स्थल है ये सिंध प्रांत में मिला है, तो ये जो मोहनजोदड़ो शब्द है ये उस स्थान का नाम है और ये सिंधी भाषा का शब्द है। ध्यान रखेंगे, मोहनजोदड़ो सिंधी भाषा का शब्द है जिसका हिंदी में अर्थ निकलता है मृतकों का टीला। थोड़ा सा हम लोग मोहनजोदड़ो के विषय में जान लेते हैं। तो देखो मोहनजोदड़ो जैसा कि मैंने अभी बताया सिंध प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। खोज किसने की थी? तो डॉक्टर राखाल दास बनर्जी ने 1922 में। सबसे पहले हड़प्पा की खोज हुई थी सन 1921 में। किसने खोजा था? तो राय बहादुर दयाराम साहनी ने। और हड़प्पा कहाँ पर है? तो ये जो मोहनजोदड़ो है ना, इससे लगभग 600 किलोमीटर दूर पंजाब में, जो पाकिस्तान का जो पंजाब प्रांत है वहां पर मांटगोमरी जिले में रावी नदी के तट पर हड़प्पा स्थित है। सॉरी, ये जो मोहनजोदड़ो है ना, इसकी खोज डॉक्टर राखाल दास बनर्जी ने तो की थी, लेकिन इसका जो उत्खनन कार्य है वो जॉन मार्शल द्वारा किया गया था। ये भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, पूछा गया है। तो जॉन मार्शल ने मोहनजोदड़ो की खुदाई की थी, खोजने का कार्य बनर्जी साहब ने किया था। अब मोहनजोदड़ो से क्या-क्या चीजें मिली है जो परीक्षाओं में पूछा जाता है। सबसे पहला चीज आपको याद रखना है विशाल स्नानागार। एक ऐसा बाथरूम मिला है, मतलब कि स्नानागार, जिसको ग्रेट बाथ भी बोला जाता है, अंग्रेजी में ग्रेट बाथ, हिंदी में विशाल स्नानागार। यहाँ पर आ, कोई भी फेस्टिवल होता था, कोई त्यौहार पर्व होता था, तो वैसे समय में यहाँ पर स्नान किया जाता रहा होगा। जैसे कि आज भी ना लोग जो है गंगा नदी में स्नान करते हैं और दूसरी जो भी पवित्र नदियां हैं वहाँ पर पर्वों के समय में स्नान करते हैं, तो ये भी कुछ वैसा ही था। इसके अलावा विशाल स्नानागार के अलावा मोहनजोदड़ो से अन्नागार भी प्राप्त हुआ है, मतलब जहाँ पर अन्न रखा जाता था, अन्न भंडार गृह। उसके बाद यहाँ से सभा भवन भी मिला है, पुरोहित भवन भी यहाँ से मिला है। यहाँ पर जो सड़कें हैं वो समकोण एक दूसरे को काटती हुई जाती है और यहाँ की जो सड़क है ना, मोहनजोदड़ो की जो सड़क है वो काफ़ी चौड़ी है, इसी कारण इस सड़क को राजपथ कहा गया है। आपसे पूछा जा सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में किस नगर में राजपथ है, तो मोहनजोदड़ो में है। यहाँ से कुंभकार के छह भट्टे भी मिले। कुंभकार मतलब जो घड़ा वगैरह बनाने का काम करता है ना कुम्हार, तो उसके छह भट्टे भी प्राप्त हुए हैं। मतलब कि जो सिंधुवासी थे वो पक्के बर्तनों का प्रयोग करते थे, मिट्टी के बर्तनों का प्रयोग करते थे, लेकिन वो पके हुए होते थे, भट्टे में पकाया हुआ। सूती कपड़ा के साक्ष्य भी यहाँ से मिलते हैं। इससे पता चलता है कि ये लोग सूती कपड़ा पहनते थे। और सूत किससे बनता है, तो कपास। तो देखो जो सिंधुवासी है ना, उनको कपास उगाने का श्रेय दिया जाता है। यहाँ से हाथी का कपाल, मतलब कि हाथी का जो सामने वाला जो भाग है ना कपाल, वो यहाँ से मिला है। जले हुए तांबे के ढेर मिले हैं। देखो ये जो है ताम्रपाषाण युग से संबंधित है सिंधु घाटी सभ्यता, तो यहाँ से तांबे के जले हुए ढेर मिले हैं। ये लोग धातु से परिचित थे, तांबे से परिचित थे, कांसे से परिचित थे, आ, सोने चांदी से भी ये लोग परिचित थे, लेकिन जो लोहा है, लौह अयस्क है, उससे ये लोग परिचित नहीं थे। तो यहाँ से तांबा, कांसा, सोना चांदी, इन सब चीज़ों का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। कांसे की नृत्यरत नग्न नारी की प्रतिमा ये मोहनजोदड़ो से मिली है। काफी बार पूछा गया है कि एक कांसा, मतलब कांसा जो धातु है ना, कांस्य, तो कांस्य धातु से निर्मित एक नग्न स्त्री की नृत्यरत प्रतिमा, नग्न स्त्री मतलब कि कांस्य धातु से बना हुआ एक स्त्री का मूर्ति मिला है जो कि नग्न है, उसके शरीर पर कोई भी वस्त्र नहीं है और वो जो है नृत्य करने की मुद्रा में है, नाच रही है। तो ये काफी बार पूछा गया है कि ये चीज कहां से मिला है, तो इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा। और इसको ना सिंधु घाटी सभ्यता की जो कला है उसका सर्वोत्तम नमूना कहा जाता है इस कांस्य प्रतिमा को। ये भी एक बार पूछा गया था, आप लोग ध्यान में रखेंगे। यहाँ से आ, क्या बोलने से आ, मानव प्रस्तर मूर्तियां, यहाँ से मानव की पत्थर वाली मूर्तियां भी प्राप्त हुई है। यहाँ से मतलब कि मनुष्य की, आदमी की आ, पत्थर की मूर्तियां प्राप्त हुई है। आ, एक ना दाढ़ी युक्त पुरुष का सिर प्राप्त हुआ है, मतलब कि दाढ़ी वाले पुरुष का सिर यहाँ से प्राप्त हुआ है। मतलब पत्थर की मूर्ति, सिर सचमुच का सिर नहीं, पत्थर की मूर्ति जिसमें सिर्फ उसका सर दिखाया गया है, जिसमें उसकी दाढ़ी वगैरह भी है।
अच्छा, यहाँ पर ना मोहनजोदड़ो की जो एक विशेषता है जो मतलब काफ़ी पूछा भी गया है, यहाँ से कोई कब्रिस्तान के साक्ष्य अभी तक नहीं मिला है, लेकिन यहाँ से ना काफ़ी सारे नरकंकाल प्राप्त हुए हैं। लगभग बयालीस नरकंकाल यहाँ से मिले हैं। ये सब अस्त व्यस्त पड़े हुए थे, मतलब कि इनको दफनाया नहीं गया था। ये कोई जो है गली में पड़ा है, कोई सड़क में पड़ा है, कोई आंगन में पड़ा है, कोई कमरे में पड़ा है। तो अस्त व्यस्त दशा में बयालीस कंकाल यहाँ से पड़े प्राप्त हुए हैं, लेकिन कोई कब्रिस्तान अभी तक नहीं मिला है। जबकि हड़प्पा हड़प्पा से ना कब्रिस्तान के साक्ष्य मिले हैं, जिनको आर थर्टी सेवन और एच नाम दिया गया है। हड़प्पा से कब्रिस्तान मिलते हैं और सिंधु घाटी सभ्यता के जो अन्य नगर प्राप्त हुए हैं वहां से भी कब्रिस्तान के साक्ष्य प्राप्त होते हैं, लेकिन मोहनजोदड़ो से अभी तक कब्रिस्तान का साक्ष्य नहीं मिला है। हो सकता है कि नगर से थोड़ी दूरी पर हो, अगर आगे उत्खनन किया जाए तो शायद मिल सके, लेकिन अभी तक मिला नहीं है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ से ना तेरह सौ अंठानबे मुहरें प्राप्त हुई है। जो इनकी जो मुहर थी ना, जो सील ठप्पा जिससे ये लगाते थे मुहर मुहर जैसे आज के समय में होता है ना, जो अधिकारियों के पास जो होता है सील, जो वो कहीं पर भी वो साइन करेंगे किसी कागज में और वहां पर अपना मुहर लगा देंगे, तो उस टाइप की तेरह सौ अंठानबे मुहर मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है और सर्वाधिक मुहरें ना यहीं से प्राप्त हुई है मोहनजोदड़ो से। और ये जो मुहर है मिट्टी से, सैलखड़ी से बनाए जाते थे और ये अधिकतर जो व्यापारी हैं वो लोग इसका प्रयोग करते थे। अपना जो इनका जो सामान होता था ना उसमें अपनी मुहर का निशान लगा देते थे पहचानने के लिए कि ये जो है फला व्यापारी क्या है। तो इस तरह से आप लोग ध्यान रखेंगे। तो अच्छा, एक पॉइंट आप लोग याद रखिएगा कि ये जो मुहर है ना, यहाँ पर कुछ कुछ लिखा हुआ भी है, सिंधु लिपि में कुछ कुछ लिखा हुआ भी है। और सिंधु घाटी सभ्यता में जितना भी लेखन सामग्री प्राप्त हुआ है ना, उसका छप्पन दशमलव सड़सठ प्रतिशत लेखन सामग्री अकेले इसी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। तो ये आप लोग ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपसे पूछा जा सकता है। तो ये तमाम चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिएगा। सिंधु मोहनजोदड़ो के विषय में अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में सर्वाधिक हड़प्पा स्थलों की खोज भारत के किस राज्य में हुई है? तो देखो ये वाला क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जा चुका है। तो आपको बताना है कि जो अपना क्या कहते हैं, स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात, मतलब हमको स्वतंत्रता कब मिला, तो 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस। तो देखो जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसकी खोज आज़ादी से पहले हुई थी। सन 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की ना, तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले ही इस सभ्यता की खोज हुई और बहुत सारे पुरा स्थल जैसे कि हड़प्पा हो गया, मोहनजोदड़ो हो गया, चन्हुदड़ो हो गया, सुतकागेनडोर हो गया, तो ये सब जो है स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले ही खोजा जा चुका था। अब जैसे ही भारत स्वतंत्र हुआ उसके बाद फिर से इसका काम जो है चालू किया गया, जो भी जहां जहां से भी इसके साक्ष्य मिलते वहां से उत्खनन होता था। तो आपको बताना है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में सर्वाधिक हड़प्पा स्थलों की खोज किस राज्य में हुई? तो देखो यहाँ जो हरियाणा है, गुजरात है, राजस्थान है, पंजाब है, इन सभी स्थलों में ना सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य मिले हैं और बहुत मतलब बड़ी संख्या में यहाँ से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो जो गुजरात है, गुजरात यहाँ से ना सबसे ज़्यादा मिला है, गुजरात से सबसे ज़्यादा मिला है। वहीं आपसे अगर ये पूछा जाए कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सबसे पहले खोजा गया सिंधु घाटी सभ्यता संबंधी पुरा स्थल कौन सा था, तो वो था रोपड़। ये पंजाब में है रोपड़, सतलज नदी के तट पर। तो ये जो रोपड़ है ये लगभग 1950 के आसपास में खोजा गया। तो मतलब भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सबसे पहले खोजा गया स्थल रोपड़। वहीं भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में सबसे ज़्यादा खोजा गया, मतलब कि भारत के जिस राज्य में सबसे ज़्यादा हड़प्पा सभ्यता संबंधी पूरा स्थल मिले वो है गुजरात। तो ये आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। तो गुजरात में कौन-कौन से पुरा स्थल हैं ये हम लोग देख लेते हैं, क्योंकि कई बार ये प्रश्न पूछता है कि कौन सा पुरा स्थल गुजरात में है नहीं है, इस टाइप से। तो देखो सबसे पहला नाम आता है लोथल। लोथल यहीं पर है आपका, धौलावीरा यहीं पर है, रंगपुर यहीं पर है, सुत सुत सूरकोटदा सूरकोटदा, इसके बाद रोजदी, देसलपुर, पाडरी, प्रभासपट्टम, उसके बाद मेघम, उसके बाद है वेतेलोद, भगत राव, नागेश्वर, कुंताली, शिकारपुर, ये सब जो है गुजरात प्रांत में स्थित सिंधु घाटी सभ्यता कालीन पुरा स्थल हैं। तो इनको आप लोग ध्यान में रखिएगा। आ, कुछ जो महत्वपूर्ण है जिनसे अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे कि लोथल, काफ़ी बार पूछा गया है कि लोथल किस राज्य में स्थित है, तो गुजरात में स्थित है लोथल। लोथल की खोज रंगनाथ राव द्वारा की गई थी, रंगनाथ राव। और ये जो है लोथल भोगवा नदी के तट पर स्थित है अहमदाबाद में। और यहाँ से क्या मिला है, तो यहाँ से पहला चीज़ तो मिला है बंदरगाह गोदीवाड़ा, ये एक व्यापारिक नगर था और दूसरे स्थानों से यहाँ पर जहाज आया करते थे, तो यहाँ से बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। इसके अलावा यहाँ से अन्नागार भी मिला है। देखो जो अन्नागार है ना वो मोहनजोदड़ो हड़प्पा में तो मिला ही मिला है, उसके अलावा जो दूसरे नगर है वहाँ से भी अन्नागार मिला है, क्योंकि वहाँ भी तो अनाज संग्रहित करके रखा जाएगा ना, तो अन्नागार के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। इसके अलावा अग्निवेदिकाएं, अग्निवेदिकाएं भी यहाँ से मिला है। इसके अलावा कालीबंगा से भी अग्निवेदिकाएं मिला है। कालीबंगा कहाँ पर है? राजस्थान में। तो राजस्थान कालीबंगा और लोथल यहाँ से जो है अग्निवेदिकाएं मिली है। इसके अलावा लोथल से जो सबसे स्पेशल चीज मिलता है वो है फारस की मोहरे। फारस मतलब कि विदेश की चीजें यहाँ से मिली है, फारस की मोहरे। फारस के जो व्यापारी जो भी अपना मोहर वगैरह यूज करते रहे होंगे तो वो चीज़ भी यहाँ से मिली है। और इससे ये चीज़ पुख्ता होता है कि जो पश्चिम एशिया में जो सभ्यताएं थी उस समय, तो उनके साथ सिंधु वासियों का संपर्क रहा होगा, तभी तो उनका मुहर यहाँ से मिला है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा धौलावीरा की अगर मैं बात करूं तो धौलावीरा जो कि गुजरात के कच्छ क्षेत्र में है, इसकी खोज की थी जगपति जोशी ने, जगपति जोशी, और इसके उत्खनन का कार्य किया था रविंद्र सिंह बिष्ट ने। धौलावीरा की जो सबसे विशेष बात है वो ये कि ये ना भारत में अभी तक खोजा गया सबसे बड़ा सिंधु घाटी सभ्यता कालीन पुरा स्थल है। और सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित जितने भी नगर हैं, तमाम नगर जो है दो भागों में बटे हुए मिलते हैं। एक तो आपका नगर दुर्ग, दूसरा निचला नगर। लेकिन जो धौलावीरा है ना वो तीन भागों में बटा हुआ मिला है। एक तो नगर दुर्ग, दूसरा मध्यम मध्यम नगर और तीसरा निचला नगर। तो ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। इसके बाद बात करेंगे सूरकोटदा की। सूरकोटदा ये भी गुजरात के कच्छ क्षेत्र में है और यहाँ से कलश समाधान के साक्ष्य मिले हैं। इसके अलावा यहाँ से एक ऐसा साक्ष्य प्राप्त हुआ है जिसके विषय में अधिकतर परीक्षाओं में पूछा ही जाता है, घोड़े की अस्थियां। कहाँ से मिला है? सूरकोटदा से। काफी बार ये परीक्षाओं में पूछा जा चुका है और इतिहासकारों का ये मत है कि ये जो घोड़े की अस्थियां हैं ये सिंधु सभ्यता का नहीं है, उससे भी काफी पहले का है। लेकिन कहाँ से मिला है? सूरकोटदा से, इस कारण से ये पूछा जाता है। रंगपुर ये भी गुजरात में है, यहाँ से चावल के साक्ष्य मिले हैं। तो ये तमाम बातें आप लोग ध्यान में रखिएगा। गुजरात से सर्वाधिक सिंधु घाटी सभ्यता कालीन पुरास्थल खोजे गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चार वेदों में से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी अथवा वेद त्रयी कहलाते हैं। कौन सा वेद इसमें शामिल नहीं है? चार वेद है ना, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। तो इनमें से जो तीन वेद हैं, इनमें से जो तीन वेद हैं वो संयुक्त रूप से त्रयी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? त्रयी। त्रयी मतलब तीन। इसके अलावा इनको जो है वेद त्रयी भी बोला जाता है। त्रयी अथवा वेद त्रयी, ये संयुक्त रूप से कहलाते हैं तीन वेद। तो कौन से वो तीन वेद हैं जो कि त्रयी कहलाते हैं? अच्छा, कौन सा नहीं है ये आपको बताना है ना। तो देखो, जो ऋग्वेद है ये है, सामवेद भी है, यजुर्वेद भी है, तो ये तीनों मिलकर के त्रयी अथवा वेद त्रयी कहलाते हैं। इसमें अथर्ववेद शामिल नहीं है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ब, अथर्ववेद। अच्छा, ये जो चारों वेद है, चारों वेदों को संयुक्त रूप से संहिता भी बोला जाता है। इन चारों वेदों में से जो सबसे पुराना वेद है वो कौन सा है? ऋग्वेद। ऋग्वेद की रचना लगभग 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के मध्य की गई थी। उसके बाद बाकी जो तीन वेद हैं, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, अथर्ववेद की रचना सबसे आखिर में हुई। तो इन तीनों वेदों की रचना उत्तर ऋग्वैदिक काल में हुई थी, जिसको हम लोग उत्तर वैदिक काल भी बोलते हैं, जिसका समय 1000 ईसा पूर्व से 600 ईस्वी तक माना जाता है। तो इस बीच जो है बाकी के तीन वेदों की रचना हुई। और ये जो वेद है ना, चारों वेद, इनको अपौरुषेय कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अपौरुषेय।
पौरुषेय इसका क्या मतलब होता है? मतलब कि इनकी जो रचना है किसी पुरुष, किसी व्यक्ति, मतलब कि किसी मनुष्य ने इनकी रचना नहीं की है, इनकी रचना देवताओं ने की है, ऐसा माना जाता है इसे एक शब्द से, तो अपौरुषीय कहा जाता है। इसका मतलब कि इसकी रचना मनुष्यों ने नहीं की है, देवताओं ने की है। तो ये चीज़ें आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो आ, वेदों के विषय में आप लोग डिटेल में जरूर पढ़िएगा, मैंने अपने चैनल पर वीडियो बनाया हुआ है। आ, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस प्राचीन ग्रंथ में वैदिक कर्मकांड की आलोचना की गई है? तो देखो प्राचीन ग्रंथ मतलब कि आ, किस प्राचीन ग्रंथ में, प्राचीन ग्रंथ बोल रहा है, प्राचीन समय में लिखा गया ग्रंथ में वैदिक कर्मकांड की आलोचना की गई है। वैदिक कर्मकांड, इससे क्या तात्पर्य है वैदिक कर्मकांड से? वैदिक कर्मकांड मतलब कि जब वैदिक काल, वैदिक कालीन भारत में जो भी कर्मकांड प्रचलित थे, जो पूजा पाठ होते थे उस समय, जो यज्ञ हवन बलि ये सब चीजें होती थी ना, तो ये कर्मकांड थे, दुनिया भर की चीजें। तो आ, मतलब आपको बताना है कि किस प्राचीन कालीन ग्रंथ में इन वैदिक कर्मकांडों की आलोचना की गई है। मतलब कि उस समय, जिस समय इन सब चीजों का काफी महत्व था, ब्राह्मणों का वर्चस्व था और वो लोग जो है इस तरह के क्रियाकलापों को लोगों को डरा डरा करके करवाते थे कि आपको ये यज्ञ करना पड़ेगा, वो यज्ञ करवा करवाना पड़ेगा, भूत यज्ञ, पितृ यज्ञ, देव यज्ञ, दुनिया भर का। तो ये भारी बहुत सारे कर्मकांड थे। तो ऐसा कौन सा ग्रंथ है प्राचीन काल का जिसमें इन कर्मकांडों की आलोचना की गई है? आलोचना मतलब एक तरह से उसका विरोध किया गया है इस टाइप से। तो देखो जो ब्राह्मण ग्रंथ है, अगर मैं ब्राह्मण ग्रंथों की बात करूं तो ये जो ब्राह्मण ग्रंथ है इनकी रचना ही हुई थी वेदों के सरल सरलीकरण के लिए, मतलब कि वेदों को सरल भाषा में समझाने के लिए। और ये जितने कर्मकांड है ना सब वेदों में दिए हुए हैं। तो ब्राह्मण ग्रंथ ये नहीं है, इसमें तो जो वेदों में जो भी कर्मकांड दिए हैं उनको और अच्छे सरल तरीके से बताया गया है। पुराण, पुराणों की अगर मैं बात करूं तो इसमें कुछ अलग ही चीज़ दिया हुआ है। प्राचीन जो देवी देवता हैं उनका पूरा विवरण इसमें मिलता है। इसके अलावा प्राचीन समय के जो राजा महाराजे हैं उनके वंशावली इसमें मिलते हैं पुराणों में। स्मृति ग्रंथ है, इसमें तो भाई और ज़्यादा क्रमकांड कर्मकांड दिए हुए हैं। और स्मृति ग्रंथों में तो कई सारी ऐसी ऐसी चीज़ें कही गई है कि आज के समय में उसको सोचा भी नहीं जा सकता, तो ये भी नहीं है। ये जो उपनिषद है ना, इसी में वैदिक कर्मकांडों को की आलोचना की गई है। उपनिषदों में ना जो वैदिक कर्मकांड है उनको टूटी हुई नौका के समान माना गया है, टूटी हुई नौका बताया गया है। टूटी हुई नौका से अगर आप नदी को पार करने जाओगे तो आप डूब जाओगे। तो यहाँ पर उपनिषदों में वैदिक कर्मकांडों को क्या बोला गया है? टूटी हुई नौका, मतलब कि आप टूटी हुई नौका से नदी को पार करेंगे तो आप डूब जाएंगे। तो कहने का तात्पर्य यह है कि उपनिषद में यह कहा गया है कि आप इन वैदिक कर्मकांडों के सहारे ये जो जीवन रूपी सागर है इसको पार करना चाहते हो तो आप निश्चय ही डूब जाओगे, ये इनका कहना है। इसके अलावा इसमें इन कर्मकांडों की बहुत आलोचना की गई है। ये जितने भी कर्मकांड है ये निष्फलदायी है, इस टाइप के शब्दों का प्रयोग किया गया है, मतलब कि कोई आपको फल नहीं मिलेगा इस तरह से। तो जो उपनिषद हैं इनकी संख्या 108 बताई जाती है और इनको वेदांत भी बोला जाता है उपनिषदों को, ब्रह्म विद्या भी इसको कहा जाता है। उपनिषदों में क्या दिया हुआ है, इसमें बोला गया है कि जो आत्मा है वो परमात्मा का ही अंश है, मतलब कि आत्मा परमात्मा का ही अंश है, ये बोला गया है उपनिषद में। इसके अलावा यहाँ पर उपनिषद में निष्काम कर्म में निष्काम कर्म की बात की गई है। निष्काम कर्म मतलब कि मनुष्य को अपना कर्म करना चाहिए, कर्म करता जा फल की चिंता मत कर, ये गीता में कहा गया है ना। तो कर्म को इसमें काफ़ी महत्व दिया गया है। और जो भगवत गीता है ना, जो भगवत गीता इसका विकास हुआ बताया जाता है। भगवत गीता में इन उपनिषदों का विकास हुआ, क्योंकि भगवत गीता में जो है काफ़ी मतलब सच्ची बातें, अच्छी बातें कही गई है। उसमें मतलब इस टाइप की जो कर्मकांड वाली चीज़ें वो नहीं है, उसमें जीवन की सच्चाई, जीवन का यथार्थ उसमें बताया गया है भगवत गीता में। तो भगवत गीता में उपनिषदों का विकास हुआ ऐसा कहा जाता है, ये चीज़ भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। उपनिषदों में भक्ति मार्ग पर बल दिया गया है। भक्ति मार्ग, देखो भक्ति काल हम लोग पढ़ते हैं ना मध्यकालीन भारत में, तो वो जो भक्ति मार्ग, जो ईश्वर को खुश करना है तो कोई कर्मकांड, कोई यज्ञ हवन, इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं। आपको जो है बिल्कुल आप कहीं भी हो, घर में हो, बाहर हो, कहीं भी हो, आप हाथ जोड़ो, ईश्वर की आराधना करो, भक्ति करो ईश्वर की, बस वही क्या है भक्ति है। न कि आपको बड़ा बड़ा जो है दुनिया भर का वो यज्ञ हवन की तैयारी करना है, दुनिया भर की लकड़ियाँ इकट्ठी करनी है, ये वो फलाना ढिमकाना, वो कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कोई आडंबर करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है कहीं भी हो, जहाँ भी हो, आप वहाँ भक्ति कर सकते हो। जैसे कि मध्यकालीन जो भक्ति आंदोलन के समय के जो संत थे ना, चाहे वो मीराबाई हो, कबीरदास जी हो, महाप्रभु वल्लभाचार्य जी हो, तुलसीदास जी हो, सूरदास जी हो, तो इन्होंने जो भक्ति का मार्ग बताया उसका जो स्रोत है वो कहाँ दिया हुआ है, इन्हीं उपनिषदों में दिया हुआ है। तो जो उपनिषद है वो सीधे सीधे इन कर्म कांडों का, जो आप लोग पुराने धारावाहिक देखते होंगे, मतलब कि जो पौराणिक धारावाहिक, चाहे वो महाभारत हो, रामायण हो, कोई सा भी हो, तो उसमें आप लोग देखते होंगे कि जो ऋषि मुनि जो यज्ञ करते हैं और उसमें दुनिया भर की चीज़ें लगती है, बीच में आग जल रहा होता है, उसमें दुनिया भर की चीज़ें डाल रहे होते हैं, ये वो फलाना ढिमकाना, तो वो जो चीज़ें हैं उसको जो है उसकी आलोचना की गई, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आप जो है सीधे सीधे भक्ति कर सकते हो बिना किसी ऋषि के जरिए, मतलब कि बिना किसी ऋषि के जरिए आप अपने खुद से भी भक्ति कर सकते हो। तो ये चीज़ें जो है इसमें दिया हुआ है, तो इसको आप लोग ध्यान में रखेंगे।
जो शंकराचार्य थे ना, आदि शंकराचार्य, उन्होंने दस उपनिषदों पर भाष्य लिखा है। ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। अच्छा, ये जो उपनिषद है ना, गद्य और पद्य में लिखे गए हैं, ये भी काफी पूछा जाता है। एक तो आपका यजुर्वेद, वो गद्य और पद्य में लिखा गया है। दूसरा आपका उपनिषद गद्य और पद्य में लिखा गया है। इसके अलावा एक और प्राचीन ग्रंथ है सूत पीटक, जो बौद्ध धर्म से संबंधित जो ग्रंथ है ना सूत पीटक, वो भी गद्य और पद्य में लिखा गया है। तो ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा। अच्छा, जो ये जो उपनिषद है ना, इनका भी ऋग्वेदों से संबंध है। तो अलग-अलग ऋग्वेद के लिए अलग-अलग उपनिषद हैं। तो जो आ, हाँ मतलब अलग, सॉरी मैं ऋग्वेद बोल रहा था ना, जो वेद है ना चार वेद, उन चारों वेदों के अलग-अलग उपनिषद हैं। तो जैसे ऋग्वेद, ऋग्वेद के ना दस उपनिषद बताए गए हैं। उसके बाद सामवेद, सामवेद के सोलह उपनिषद बताए गए हैं। यजुर्वेद के इक्यावन उपनिषद। देखो शुरू से मैं बताता हूँ, ऋग्वेद के लिए दस, ऋग्वेद के लिए दस, सामवेद के लिए सोलह, यजुर्वेद के लिए इक्यावन, यजुर्वेद के लिए कितना इक्यावन, और अथर्ववेद के लिए इकतीस उपनिषद हैं। तो ये चीज आप लोग ध्यान में रखेंगे। आगे चल करके ना मध्यकालीन भारत में दारा शिकोह, जो मुगल कालीन शहजादा था ना, शाहजहां का बेटा, उसने उपनिषदों का फारसी भाषा में अनुवाद करवाया था। इसके अलावा कुछ अंग्रेजों के नाम याद रखेंगे। शोपेनहावर, मैं इसका नाम लिख देता हूं, शोपेनहावर, शोपेनहावर, ये नाम याद रखेंगे, शोपेनहावर, इसने उपनिषदों का अंग्रेजी में अनुवाद किया। इसके अलावा मैक्स मूलर, आप लोग पढ़ते हैं ना मैक्स मूलर एक इतिहासकार था, तो ये जो है शोपेनहावर, मैक्स मूलर, इन्होंने जो है आ, क्या कहते हैं, उपनिषदों का अनुवाद किया था अंग्रेजी में। तो ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। तो उपनिषदों में कर्मकांडों की आलोचना अथवा निंदा की गई है, और यहीं पर जो है भक्ति, जो भक्ति मार्ग है उसकी भी बात कही गई है। और भगवत गीता का संबंध इन्हीं उपनिषदों से है, मतलब कि उपनिषदों का विकास भगवत गीता में होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य भारत का पहला महान सम्राट था। सॉरी मैं प्रश्न पढ़ना भूल गया, निम्न कथनों पर विचार करना है। तो पहला कथन दिया हुआ है चंद्रगुप्त मौर्य भारत का पहला महान सम्राट था, तो बिल्कुल सही है। चंद्रगुप्त मौर्य जो कि मौर्य वंश का संस्थापक था, जिसने अपने गुरु चाणक्य के साथ मिलकर के अत्याचारी शासक धनानंद का अंत किया और नंद वंश का उन्मूलन करके भारत में, मतलब कि मगध में मौर्य साम्राज्य की नींव रखी। और उसके बाद इसने एक ऐसे राज्य की स्थापना की जिसमें प्रजा सुख से रह रही थी। इसी कारण से चंद्रगुप्त मौर्य को भारत का प्रथम महान शासक कहा जाता है। इसके अलावा जो मौर्य साम्राज्य है उसको भारत का पहला महान साम्राज्य कहा जाता है और चंद्रगुप्त मौर्य को भारत में प्रथम साम्राज्य निर्माता कहा जाता है। तो ये तीनों पॉइंट जो अभी मैंने बताए वो ध्यान में रखेंगे। तो पहला पॉइंट बिल्कुल सही है। दूसरा बोल रहा है मगध साम्राज्य की नींव बिंदुसार ने रखी। मगध साम्राज्य की नींव, तो देखिए जो मगध साम्राज्य की नींव है इसको किसने रखी थी? तो हर्यक वंश के शासक बिंबिसार ने। बिंदुसार नहीं, बिंदुसार तो चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा था। तो बिंबिसार उसने मगध साम्राज्य की नींव रखी थी। हालांकि कहा जाता है कि हर्यक वंश से पहले भी यहाँ पर साम्राज्य था, राज्य था, लेकिन इस राज्य की जो स्थापना है वो हर्यक वंश के शासक बिंबिसार द्वारा रखी गई थी। तो ये वाला पॉइंट आपका गलत हो जाएगा। सम्राट अशोक की गणना भारतवर्ष के महानतम शासकों में की जाती है। जी हाँ, ये भी बिल्कुल सही है। देखो चंद्रगुप्त मौर्य हो, सम्राट अशोक हो, इसके अलावा जो समुद्रगुप्त हो, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य हो, गौतमीपुत्र शातकर्णी हो, उज्जैन के शासक जो विक्रमादित्य हैं वो हो, इसके अलावा जो आ, आ, क्या कहते हैं हर्षवर्धन हो, और इस समय के जो तमाम जो राजा थे ना, जो आगे के जो राजा थे वो सब जो है भारत के महानतम शासकों में गणना की जाती है। तो सम्राट अशोक भी उनमें से एक है। उनमें से एक क्या ये जो है काफ़ी ऊपर स्थान रखता है, मतलब कि भारत में महानतम शासकों में सबसे ऊपर स्थान रखता है सम्राट अशोक। सम्राट अशोक जो कि शुरुआत में तो एक निर्दयी शासक था, कहा जाता है कि ये काफ़ी निर्दयी था और इसी कारण इसको चंड अशोक भी बोला गया है। और कई सारे ग्रंथों में इसको बोला गया है कि इसने अपने निन्यानवे भाइयों की हत्या करके सत्ता प्राप्त की थी। लेकिन कुछ अभिलेखों में ये पता चलता है कि इसके भाई जीवित है, मतलब हो सकता है कुछ भाइयों को मारा होगा, जैसे कि सुसीम जो कि सत्ता का प्रबल दावेदार था उसको मारा होगा और कुछ भाइयों को मारा होगा, सभी को नहीं मारा, क्योंकि कुछ भाइयों के जीवित होने के प्रमाण कुछ अभिलेखों से प्राप्त होते हैं। और ये जो है शुरुआती समय में लेकिन काफ़ी ज़्यादा क्रूर था, अपनी प्रजा पर भी काफ़ी अत्याचार ये करता था। लेकिन कुछ घटनाएं ऐसी घटित हो जाती है, जैसे कि ये सुसीम के पुत्र निग्रोध जो कि बौद्ध भिक्षु बन चुका होता है, उससे मिलता है तो उससे थोड़ा सा ये प्रभावित होता है। इसके बाद जब कलिंग युद्ध होता है, वहाँ जो नरसंहार होता है उससे इसका हृदय परिवर्तित हो जाता है, द्रवित होता है। तो इन सभी घटनाओं से बाद में फिर ये बौद्ध धर्म ग्रहण कर लेता है और इसका जो हृदय है जो पहले एकदम कठोर था वो फिर कोमल हो जाता है और वो जो है सभी धर्मों को, सभी लोगों को समान रूप से देखना शुरू करता है, अपनी प्रजा को अपना पुत्र समझना शुरू कर देता है। तो ये पॉइंट आपका बिल्कुल सही है। अशोक जो है भारत के महानतम शासकों में से एक था। तो यहाँ पर जो है एक और दो, मतलब एक और तीन आपका सही होगा, तो केवल एक और तीन यहाँ पर सही है, तो मतलब स आपका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मौर्य काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो मौर्य काल में शिक्षा का प्रमुख केंद्र तो देखिए वल्लभी ये तो गुजरात में है और ये लगभग ना पाँचवीं छठवीं शताब्दी के आसपास में ये इस तरफ मतलब पश्चिमोत्तर भारत का काफ़ी एक बड़ा शिक्षा का केंद्र था। विक्रमशिला विश्वविद्यालय, इसकी स्थापना बंगाल के पाल वंशीय शासक धर्मपाल द्वारा की गई थी और ये तो बहुत बाद में स्थापित हुआ था, छठवीं सातवीं शताब्दी में मेरे ख्याल से। तो ये जो है मौर्य काल में था ही नहीं। उसके बाद नालंदा, नालंदा जिसकी स्थापना गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त द्वारा की गई थी, तो ये तो भाई मौर्यों के बाद है। तो ये जो तक्षशिला है जिसकी स्थापना के विषय में कोई जानकारी तो प्राप्त नहीं होती है कि इसकी स्थापना किसने की थी, कब की थी। ये जो है मौर्य काल से पहले से ही अस्तित्व में था, मतलब कि मौर्यों से पहले ही तक्षशिला विश्वविद्यालय का अस्तित्व था। और जो चाणक्य था ना, चंद्रगुप्त मौर्य का गुरु, वो जो है उसने इसी तक्षशिला विश्वविद्यालय से शिक्षा ग्रहण किया था और इसी विश्वविद्यालय में वह अध्यापन मतलब कि एक प्राचार्य के रूप में कार्य भी करता था। और जो चंद्रगुप्त मौर्य था उसने भी इसी तक्षशिला विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की थी। इसके अलावा जो कौशल का जो शासक था ना प्रसेनजीत, उसके संबंध में भी कहा जाता है कि उसने भी इसी तक्षशिला विश्वविद्यालय से शिक्षा प्राप्त की थी। तो ये जो है जो तक्षशिला है ना, आज का जो पाकिस्तान है ना वहां पर है, उस तरफ है ये गांधार जो पड़ता था ना उस तरफ हुआ करता था, तो आज के समय में ये पाकिस्तान में है तक्षशिला। तो यहाँ से जो है चंद्रगुप्त मौर्य उसके गुरु चाणक्य ने शिक्षा प्राप्त की थी। हाँ, तो ये जो तक्षशिला है वर्तमान समय में कहाँ पर है? पाकिस्तान में है, ध्यान रखेंगे। वल्लभी कहाँ है? गुजरात में। विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये आपके बिहार में है, नालंदा भी बिहार में है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो अलाउद्दीन खिलजी के विषय में कुछ कथन दिया हुआ है। सॉरी, स्थायी सेना रखने वाला प्रथम शासक था। तो अलाउद्दीन खिलजी स्थायी सेना रखने वाला पहला शासक था। स्थायी सेना, इसका क्या मतलब होता है? तो देखिए पहले क्या होता था कि जो राजे महाराजे होते थे वो एक अस्थायी सेना रखते थे। जब उनको आवश्यकता पड़ती किसी राज्य पर आक्रमण करने जाना है तो वो जो है अस्थायी सेना की व्यवस्था करते और किसी राज्य पर अटैक करने जाते थे। लेकिन जो अलाउद्दीन खिलजी था उसके पहले के शासकों के समय से ही स्थायी सेना की आवश्यकता थी, लेकिन अधिकतर शासकों ने अस्थायी सेना ही रखा था। तो अलाउद्दीन खिलजी ने यह अनुभव किया कि राज्य में मतलब कि राजधानी में जो है हमेशा एक स्थायी सेना तैयार होनी आवश्यक है। तो उसने एक स्थायी सेना रखा था, मतलब कि हमेशा उसके पास एक रिजर्व फोर्स होगी। जैसे कि आज के समय में हमारे भारत के पास रिजर्व फोर्स होती है ना, जब भी आ, कुछ जरूरत पड़ता है, मान लो कि पाकिस्तान की तरफ से कोई समस्या उत्पन्न हुई, चीन के तरफ से कोई समस्या हुई, तो हमारी जो सरकार है इन इनको मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हमेशा तैयार रहती है। तो अलाउद्दीन खिलजी ने इस चीज को समझा कि कभी भी हमको जो है युद्ध की आवश्यकता पड़ सकती है। वैसे भी जो पश्चिमोत्तर भारत है पश्चिमोत्तर भारत, वहां से जो है मंगोलों के आक्रमण का खतरा बना हुआ होता था, तो ऐसे में स्थायी सेना अनिवार्य थी। इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी जो कि संपूर्ण भारत पर अपनी सत्ता स्थापित करना चाहता था और इसके लिए एक बड़ी और विशाल, एक बड़ी विशाल स्थायी सेना की आवश्यकता थी थी। तो अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान था जिसने स्थायी सेना रखा था। बिल्कुल सही है ये। <clears throat> अगला कथन है सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन करवाया। तो देखो जो सांकेतिक मुद्रा, सांकेतिक मुद्रा क्या होता है, तो आज के समय की जो मुद्रा है ना, जो हमारे पास जो 10 का नोट है, 50 का नोट है, 500 का नोट है, 2000 का नोट है, तो जो 2000 का नोट है, क्या उस नोट का जो क्या वो वास्तविक मूल्य 2000 रुपये होगा? अगर आप उस नोट के सब चीज़ को अलग थलग कर दो, उसमें जो भी चीज़ें लगी हुई होती है सबको अलग थलग कर दो, तो क्या उस नोट का मूल्य 2000 रुपये होगा? नहीं होगा ना, काफ़ी कम होगा उसका। तो ये जो 2000 का नोट है, 100 का नोट है, 500 का नोट है, ये सांकेतिक मुद्रा है। मतलब वहां पर लिखा हुआ है ना, आप कैसे मानोगे कि ये 2000 का नोट है? उसमें लिखा हुआ है 2000, 2000, ये लिखा हुआ है ना, 2000 रुपए है बोल करके, तब आप मान रहे हो। और उसमें जो है हमारे भारत सरकार द्वारा सब कुछ उसमें लगाया हुआ है, गवर्नर के हस्ताक्षर है, तब आप उसको मानोगे। अगर आपको कोई नकली नोट देता है जिसमें गवर्नर के हस्ताक्षर ना हो, आ, गांधी जी का चित्र उल्टा पुल्टा हो, जो बीच में तार वगैरह लगा होता है वो ना हो, तो क्या आप उस नोट को स्वीकार करोगे? नहीं स्वीकार करोगे ना, क्योंकि वो तो नकली हो सकता है। क्योंकि भारत सरकार आपको गारंटी दे रही है कि भाई ये जो है हमारे जो रिजर्व बैंक का जो गवर्नर है उसका हस्ताक्षर होगा उसमें, और काफ़ी सारी चीज़ें लिखी हुई होती है। तो वही क्या है, सांकेतिक मुद्रा। लेकिन पहले क्या होता था, जो मुद्रा जितनी होती थी उसका वास्तविक मूल्य भी उतना होता था। पहले धातु मुद्रा प्रचलन में होती थी, सोने का जो मुद्रा होता था, सोने चांदी तांबा, तो जो सोने की जो मुद्रा होती थी उसका जो मूल्य होता था वही उसका मूल्य होता था, मतलब कि जो उसमें लिखा होता था वही उसका मूल्य होता था। <clears throat> मान लो कि कोई आ, एक तोला जो बोला जाता है ना, एक तोला एक मासा इस टाइप से, तो जो 10 ग्राम सोने का सिक्का होगा उसका जो वास्तविक मूल्य होगा उसका वही मूल्य होगा। जबकि सांकेतिक मुद्रा में ऐसा नहीं है, वास्तविक मूल्य बहुत कम होगा। तो सांकेतिक मुद्रा इसका जो प्रचलन है किसने करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी ने नहीं करवाया था। किसने करवाया था? तुगलक वंश के शासक मोहम्मद बिन तुगलक ने करवाया था। और उसकी यह जो योजना थी उस समय बुरी तरह से फ्लॉप हो गई थी। उसने कागजी मुद्रा नहीं चलाया था, उसने जो तांबे के सिक्के हैं ना, तांबे की जो मुद्राएं हैं उसको बोल दिया कि भाई अब से ये जो तांबे के सिक्के हैं ये सोने के सिक्के के बराबर है, मतलब कि तांबे का जो सिक्का है उसको आज से सोने के सिक्के के बराबर समझा जाएगा, ये उसने बोला। तो ये उस समय के सांकेतिक मुद्रा थी जो कि मोहम्मद बिन तुगलक ने चलाया था। ये आपका गलत हो जाएगा।
बाजार नियंत्रण व्यवस्था को लागू किया। तो देखो बाजार नियंत्रण व्यवस्था ये अलाउद्दीन खिलजी की ही थी, मतलब ये वाला पॉइंट सही है। देखो क्या था, अलाउद्दीन खिलजी जिसने एक स्थायी विशाल सेना की व्यवस्था की, मतलब उसने काफी बड़ी सेना रखी थी और इस सेना का खर्च उसको उठाना था। तो अलाउद्दीन खिलजी ने क्या डिसाइड किया कि मेरे को जो है ये सेना का खर्च ज़्यादा महंगा ना पड़े, उसके लिए उसने क्या किया, बाजार पर नियंत्रण स्थापित किया। बाजार में जो वस्तुएं हैं, जो दैनिक उपभोग की जो वस्तुएं हैं जिसको आम आदमी डेली अपने जीवन में प्रयोग करता है, तो उन वस्तुओं का उसने मूल्य निर्धारित कर दिया कि कोई भी व्यापारी इन वस्तुओं को इन निर्धारित मूल्यों से अधिक मूल्य में नहीं बेच सकता। तो अब मूल्य निर्धारित हो गया तो उसके जो सैनिक थे उनको कम वेतन देने से भी उनका जो खर्च है वो आराम से चल जाएगा। तो अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण व्यवस्था लागू की और इसका जो कारण था वो अपनी सैनिकों के खर्च, जो सैनिक व्यय है उसको कम रखना चाहता था, उसको बढ़ा बढ़ने नहीं देना चाहता था। तो सैनिकों को कम वेतन देने पर भी उनका काम आराम से चल जाता था, तो सैनिक जो है खुश रहते थे और अलाउद्दीन खिलजी भी खुश। तो ये वाला बिल्कुल सही है। अगला कथन है कृषि क्षेत्र में प्रयोग करने का प्रयास किया। तो अलाउद्दीन खिलजी ने इस तरह का कोई भी काम नहीं किया था। मोहम्मद बिन तुगलक, उसने ना कृषि क्षेत्र में प्रयोग का प्रयास किया था। उसका ये मानना था कि कृषि क्षेत्र में थोड़ा पैदावार बढ़ाया जाए, अलग अलग फसलों में प्रयोग करके देखा जाए, तो उसने इस तरह का कार्य किया था। अच्छी सोच थी उसकी। देखो जो मोहम्मद बिन तुगलक था ना, दिल्ली सल्तनत के तमाम सुल्तानों में सबसे अधिक पढ़ा लिखा व्यक्ति था, काफी विद्वान व्यक्ति था मोहम्मद बिन तुगलक। लेकिन उसकी जो योजनाएं थी, सांकेतिक मुद्रा अगर उस टाइम पे चल जाता, लोग उसको अगर एक्सेप्ट कर लेते तो बहुत कुछ बदल सकता था। वहीं अगर ये जो कृषि प्रयोग उसमें अगर ये सफल हो जाता, ये जो कृषि में जो प्रयोग किया गया था ये इसमें इसमें वो सफल नहीं हो पाया था, आ, क्योंकि उसके जो अधिकारी गण थे, जो किसान थे, जो इससे जुड़े हुए थे, उन सब ने काफ़ी भ्रष्टाचार किया। जो पैसा जारी किया गया था ना उसको सब अधिकारी किसान वो लोग खा गए। अगर ये कृषि के क्षेत्र में इसका जो प्रयोग है अगर सफल हो जाता तो काफ़ी कुछ उस समय में बदल सकता था। तो जो मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको पागल सुल्तान बोला जाता है, विरोधी गुणों का सम्मिश्रण बोला जाता है, तो ये काफी विद्वान था और इसकी जो योजनाएं थी ना उस समय के हिसाब से सही नहीं थी, लेकिन उसका जो इरादा वो गलत नहीं था, वो जो है प्रजा का हित ही चाहता था, लेकिन उसको जो है सफलता नहीं मिल पाई। तो यहाँ पर एक और तीन ही सही है, एक और तीन यहाँ पर सही है। अच्छा मैं कूट देना भूल गया, तो एक और तीन यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है आधुनिक भारत से है, तो बोल रहा है पब्लिक सेफ्टी बिल के विरुद्ध किन क्रांतिकारियों ने सेंट्रल सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंका था। Public safety bill, public safety bill मतलब क्या है, आ, हिंदी में इसको बोलेंगे आ, नागरिक सुरक्षा विधेयक। तो जो ब्रिटिश सरकार है वो नागरिक सुरक्षा विधेयक पारित करवाना चाहती थी और ये जो विधेयक है इसके तहत ना किसी भी व्यक्ति को कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता था। आ, नागरिकों के सुरक्षा का हवाला देकर के कि भाई तुम जो है पब्लिक के लिए सुरक पब्लिक के लिए तुम खतरा हो सकते हो, तो वे ये बोल करके किसी को भी गिरफ्तार किया जा सकता था। और जो उस समय के जो वायसराय थे वो अपनी विशेष शक्तियों का प्रयोग करके इस विधेयक को पारित करवाना चाहता था। अब हमारे जो क्रांतिकारी बंधु थे उस समय, यहाँ नीचे नाम दिया हुआ है चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, सुखदेव राजगुरु, बटुकेश्वर दत्त, राम प्रसाद बिस्मिल। तो इन लोगों ने तय किया कि भाई हम जो है ये बिल को पास होने नहीं देंगे, अपनी आवाज़ जो है हम लोग इन तक पहुँचाएंगे, प्रजा तक पहुँचाएंगे। तो जो सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, मतलब कि इसको हम लोग बोल सकते हैं जो लोकसभा है ना, जो सदन, वो बोल सकते हैं जो दिल्ली में है, तो वहां पर ये लोग तय करते हैं कि जहां पर ये, क्योंकि यहीं पर ये वाला विधेयक प्रस्तुत होना था, <clears throat> तो ये लोग तय करते हैं कि हम लोग जो है वहां पर जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहां पर जाकर के बम फोड़ेंगे, लेकिन बम से किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। मतलब कि जो बम फोड़ा जाएगा वो किसी की हत्या करने के इरादे से नहीं फोड़ा जाएगा, वो सिर्फ और सिर्फ हमारी आवाज़ उन अंग्रेजों तक, इसके अलावा पूरे देश तक पहुंचाने के लिए होगा। और भगत सिंह ने बोला था ना कि बहरों को सुनाने के लिए धमाका करना पड़ता है, तो जो अंग्रेज सरकार थी वो बहरी हो चुकी थी, तो उसको सुनाने के लिए धमाका आवश्यक था। तो <clears throat> ये बम फेंकने के लिए कौन कौन गए थे, तो ये आपको बताना है। तो जो प्लान था ना वो तो चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह, वैसे ये वाला जो प्लान है भगत सिंह का था, भगत सिंह जी का था। तो चंद्रशेखर आजाद भी थे, सुखदेव भी थे, राजगुरु भी थे, बटुकेश्वर दत्त भी थे, लेकिन जो रामप्रसाद बिस्मिल थे ना वो इस योजना में शामिल नहीं थे, क्योंकि रामप्रसाद बिस्मिल जी जो कि 1925 में काकोरी ट्रेन डकैती कांड से जुड़े हुए थे, बाद में वो पकड़ लिए जाते हैं और उनको मृत्युदंड दे दिया जाता है, तो इस समय वो शहीद हो चुके थे। तो ये लोग सब थे और भी बहुत सारे थे क्रांतिकारी। तो ये सब जो है प्लान बनाते हैं और दो लोगों को भेजा जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंकने के लिए। एक थे भगत सिंह और उनके साथ गए थे बटुकेश्वर दत्त। तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ये दोनों जने जो हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में पहुंचते हैं बम फेंकने के लिए। साथ में वो अपने साथ पर्चे वगैरह भी लेकर के आए हुए होते हैं। और इनका जो उद्देश्य था वो ये था कि ये लोग जो है बम फेंकने के बाद वहां से भागेंगे नहीं, अपनी गिरफ्तारी देंगे, जेल जाएंगे, इनके ऊपर फिर मुकदमा चलाया जाएगा और मुकदमा जब चलेगा तो वहां पर प्रेस के लोग भी आएंगे, पत्रकार भी आएंगे, तो उन पत्रकारों के माध्यम से, अदालतों के माध्यम से ये जो क्रांतिकारी हैं अपनी आवाज, अपनी बात, अपने विचार देश तक पहुंचाएंगे। और इस चीज में ये लोग कामयाब भी हो जाते हैं। बटुकेश्वर दत्त, भगत सिंह ये जो हैं लेजिस्लेटिव असेंबली में पहुंचते हैं और <clears throat> वहां पर खाली जगह देखते हैं और वहां पर जो है बम फेंकते हैं, जिससे मतलब एक थोड़ा सा मतलब माहौल डिस्टर्ब हो जाता है कि भाई क्या हो गया। और उसके बाद फिर नारे वगैरह लगाना शुरू कर देते हैं और फिर अपना वो जो पर्चा वर्चा साथ में लाए थे ना तो वो भी पूरा फेंकने लगते हैं। और वहाँ काफ़ी पत्रकार भी होते हैं तो वो लोग भी इन सब चीज़ों को जो है कैप्चर करते हैं। उनके हाथ भी वो जो पर्चे हैं वो भी लगते हैं और ये किसी का कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। और जब इनके सामने पुलिस आते हैं ना तो ये लोग अपना हाथ आगे कर देते हैं, अपनी गिरफ्तारी दे देते हैं। जैसे कि उस समय में जो अहिंसावादी जो आंदोलन चलता था ना, वो लोग स्वेच्छा से गिरफ्तारी देते थे, तो उस टाइप से ये लोग जो है अपना स्वेच्छा से गिरफ्तारी दे देते हैं और जेल चले जाते हैं। आप लोगों ने भगत सिंह जी के ऊपर जो फिल्में बनी हुई है उनको जरूर देखा होगा, बहुत सारी फिल्में बनी हुई है। दिलीप कुमार, सॉरी गिलास रखा हुआ था, वो जो ढक्कन है वो गिर गया। तो दिलीप कुमार, उसके बाद मनोज कुमार हैं, उसके बाद अजय देवगन, बॉबी देओल, बहुत सारे फिल्में बनी हैं। तो आप अपने हिसाब से, आपको जो भी हीरो, आपको जो भी एक्टर पसंद है उस हिसाब से आप देख सकते हो। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है, काफ़ी कुछ आपको जानने को मिलेगा। तो ये लोग जो है गिरफ्तारी दे देते हैं दोनों, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त। इसके बाद इनके ऊपर मुकदमा चलाया जाता है। तो जो ये लोग आ, कोर्ट में कोर्ट में अपने विचारों का इस तरह से ये लोग प्रसार करते हैं, मतलब कि अपने विचारों को बताते हैं क्यों इन्होंने ये किया, और ये सब चीज़ें फिर ना वहाँ बैठे पत्रकारों के माध्यम से समाचार पत्रों में प्रकाशित होता है और पूरी पूरे देश में ये चीज़ फैलना शुरू हो जाता है और लोग जो है इन क्रांतिकारियों को जानना शुरू कर देते हैं। इससे पहले तक ना जब भगत सिंह ने ये वाली जो प्लान बनाई थी, इससे पहले तक ये जो क्रांतिकारी थे इनको ना आम जनता भी आतंकवादी समझते थे, क्योंकि जो ब्रिटिश सरकार थी ना वो इनको आतंकवादी बोलती थी और कांग्रेस के जो नेतागण थे वो भी इनको भटके हुए युवक आतंकवादी यही बोलती थी। यहाँ तक कि जो भारत की जनता थी वो भी इन क्रांतिकारियों को आतंकवादी ही समझती थी। उसका कारण भी था क्योंकि अभी तक ना जो क्रांतिकारी थे उन्होंने आम लोगों को, भारत की जो आम जनता है ना, उसको अपने विचारों को नहीं बताया था। जबकि भगत सिंह ने जो प्लान बनाया कि हम लोग छुपेंगे नहीं, हम लोग भागेंगे नहीं, हम लोग गिरफ्तारी देंगे, हमारे ऊपर मुकदमा चलेगा, तो वहां से ये लोग जो है अपने विचारों को प्रसारित करते हैं। और ये विचार जब आम लोगों तक पहुंचते हैं तो आम लोग जो है धीरे धीरे इन क्रांतिकारियों से जुड़ने लगते हैं, इनका समर्थन करना शुरू कर देते हैं कि हाँ भाई ये लोग भी सही बोल रहे हैं। तो ये जो है धीरे धीरे लोग इनके साथ जुड़ने लगते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि एक समय तो ऐसा आ गया था कि जो सरदार भगत सिंह हैं वो देश में महात्मा गांधी जैसे प्रसिद्ध हो गए थे, क्योंकि इनके जो विचार थे, भगत सिंह जी के विचार बाकी क्रांतिकारियों से काफ़ी अलग थे। इन्होंने मतलब देश जब आज़ाद हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, किस टाइप से क्या होगा, किनका शासन होगा, ये सारा कुछ इन्होंने बना रखा था। ये मतलब समाजवादी विचारधारा के थे ना, तो ये सब चीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। अच्छा, ये एक पूछा जाता है सॉन्डर्स मर्डर केस, जो स्कॉट था ना, ब्रिटिश अधिकारी स्कॉट, जिसने लाला लाजपत राय की हत्या की थी जब ये आ, साइमन कमीशन का विरोध कर रहे थे 1928 में, और बाद में लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। तो ये जो क्रांतिकारी युवक थे भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, तो इन्होंने लाला लाजपत राय जी की हत्या का बदला लेना निश्चित किया और ये लोग जो है स्कॉट को मारने निकल पड़ते हैं, लेकिन गलती से सॉन्डर्स मारा जाता है। और ये जो हत्याकांड है ना लाहौर में हुई थी, ध्यान रखेंगे लाहौर में हुई थी, और ये लोग जो है लाहौर से सुरक्षित बच निकलते हैं, भाग जाते हैं। और इसके बाद फिर ये दिल्ली में जाकर के फिर असेंबली में बम फेंकते हैं और उसके बाद फिर गिरफ्तारी दे देते हैं। आगे चल करके ना ये सॉन्डर्स मर्डर केस खुल जाता है फिर से, और उसी सॉन्डर, सॉन्डर्स मर्डर केस में भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को 23 मार्च 1931 को मृत्युदंड दिया जाता है। तो सॉन्डर्स मर्डर में इनको मृत्युदंड दिया गया था, ये चीज भी आप लोग ध्यान में रखेंगे, क्योंकि असेंबली में इन्होंने जो बम फेंका था उसमें तो भाई किसी की जान गई ही नहीं थी ना, मतलब कोई मरा नहीं था, जबकि सॉन्डर्स मर्डर केस वहां पर तो हत्या हुई थी, तो उस केस में इनको जो है मृत्युदंड दिया गया था। तो चीज़ों को ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, तो आंसर बता देता हूं मैं, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ये दोनों जो है सेंट्रल असेंबली में बम फेंके थे। तो 2 और 5 आपका आंसर होगा, 2 और 5 ये ब। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुगल वंश के संदर्भ में पिता के रहते हुए बादशाह पद प्राप्त करने का प्रयास करने वाला प्रथम मुगल शहजादा कौन था? तो ये क्वेश्चन शायद ना मैंने कभी लिया था मेरे ख्याल से, तो आपको बताना है कि मुगल साम्राज्य में पिता के जीवित रहते, मतलब कि पिता जीवित है, बादशाह है, लेकिन उसके बावजूद भी जो शहजादा है वो मुगल बादशाह बनने के लिए तैयार है और वो विद्रोह कर दिया। तो मुगल इतिहास में इस तरह का पहला उदाहरण किस बादशाह के टाइम पर आ, मतलब किस शहजादा द्वारा किया गया था? क्या बोल रहा है एक बार फिर से पढ़ते हैं। मुगल वंश के संदर्भ में पिता के रहते हुए बादशाह पद प्राप्त करने का प्रयास करने वाला प्रथम मुगल शहजादा कौन था? तो सबसे पहला किसने किया था? तो हुमायूं भाई, उसको तो ऐसा कुछ करने का जरूरत ही नहीं पड़ा, उसके जो पिता थे उन्होंने उसको उत्तराधिकारी बना दिया और उसके भाइयों ने विरोध तो किया, लेकिन वो लोग जो है दरअसल क्या था कि जो बाबर था उसने बोला कि तुम जो है आपस में साम्राज्य को बांट लेना, तो हुमायूं ने अपने साम्राज्य को बांट लिया था। उसने अपने जो छोटे भाई थे कामरान, अस्करी, इनको जो है अलग अलग क्षेत्र दे दिया था। तो इसको इस तरह का कोई चीज़ इसने नहीं किया। उसके बाद जो सलीम है, खुर्रम है, औरंगजेब, इन तीनों ने किया था। भाई औरंगजेब ने तो पूरा हाहाकार ही मचा दिया था ना, कितने सारी लड़ाइयाँ लड़नी पड़ी थी, 5 युद्ध हुए थे ना औरंगजेब के बादशाह बनने के टाइम पर। और जो खुर्रम था, जो शाहजहां था ना, इसने भी अपने भाइयों का कत्ल करवाया था, लेकिन ये लोग पहले नहीं थे। पहला कौन था? तो सलीम। सलीम जो कि जहांगीर के नाम से बादशाह बना। देखिए अकबर की अगर मैं बात करूं तो अकबर को भी सत्ता जो है आराम से मिल गया, कोई भी विरोधी नहीं था। जब अकबर बूढ़ा हो गया, जब अकबर बूढ़ा हो गया तो उसका जो बेटा था सलीम, एकमात्र बेटा जीवित बचा था, बाकी सब जो है दारू वगैरह पी पी करके उनका लीवर वीवर खराब हो गया होगा, तो वो लोग मर खप गए। जो <clears throat> अकबर के जो बेटे थे ना, <clears throat> सलीम यही एकमात्र बचा हुआ था, लेकिन ये भी जो है काफ़ी मतलब नशे में डूबा रहता था, शराब, अफीम, इन सब चीज़ों में। तो जो सलीम था, इसके जो दोस्त थे, सॉरी, सलीम के जो दोस्त थे, इसका एक दोस्त था बुंदेला सरदार। तो ये लोग जो है इसको मतलब भड़काने लगे थे कि भाई तुम्हारा जो वालिद है, तुम्हारा जो अब्बा है, भाई अब उसका टाइम हो गया, तुमको जो है सत्ता अपने हाथों में ले लेनी है। अब ये ठहरा शराबी आदमी, तो ये जो है बहक गया और इसने अपने पिता अपने पिता के जीवित रहते, मतलब अकबर जीवित था और इसने जो है सत्ता प्राप्ति का प्रयास किया। इसके पिता जो अकबर थे, उसने जो है अकबर ने सलीम को आदेश दिया कि तुम जो है मेवाड़ पर जाओ, मेवाड़ को जीतने के लिए, क्योंकि पंद्रह सौ अंठानबे में जो महाराणा प्रताप थे उनकी डेथ हो जाती है। तो अकबर को लगता है कि भाई अब समय है कि फिर से जो है मेवाड़ को जीता जाए, क्योंकि महाराणा प्रताप के रहते हुए अकबर ने दोबारा कोशिश नहीं की थी। क्योंकि जो जो पंद्रह सौ छिहत्तर में जो युद्ध हुआ था ना, हल्दी घाटी का युद्ध, भले ही उसमें अकबर जीत गया रहा हो, लेकिन उसको जो है पता चल गया था कि महाराणा प्रताप क्या चीज़ है। तो महाराणा प्रताप की जब डेथ हो जाती है पंद्रह सौ अंठानबे में, तो उसके कुछ वर्ष बाद सलीम को जो है मेवाड़ भेजा जाता है, लेकिन वो जो है नहीं जाता है मेवाड़, वो पहुंच जाता है इलाहाबाद। और इलाहाबाद में जाकर के वो रंग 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 रलिया मनाना शुरू कर देता है, शराब शबाब कबाब इन सब चीज़ों में भिड़ जाता है। और वहां पर वो एक स्वतंत्र शासक के रूप में, मतलब कि एक स्वतंत्र शासक के जैसे व्यवहार करना शुरू कर देता है। कहते हैं वहां पर उसने अपने नाम से सिक्के वगैरह भी जारी किए थे और लोगों को जो है जागीर वगैरह भी बांटना शुरू कर दिया। तो जब अकबर को इस चीज़ के विषय में पता चलता है तो वो उसको जो है आगरा बुलाता है और साथ ही साथ अबुल फजल, जो कि इस समय दक्षिण भारत में गया हुआ होता है, तो अबुल फजल को भी दक्षिण से उत्तर में वापस बुलाता है कि भाई तुम आओ और थोड़ा सा सलीम को समझाओ। अब जैसे ही सलीम को पता चलता है कि उसके अब्बा अकबर ने दक्षिण से अबुल फजल को आगरा बुलाया है उसको समझाने के लिए, तो जो सलीम के जो दोस्त होते हैं वो लोग बोलते हैं कि ये जो अबुल फजल है ना, यही तुम्हारे बाप को तुम्हारे खिलाफ भड़का रहा है, सत्ता नहीं दे रहा है, तुम जो है इस अबुल फजल को ही हटा दो। तो जो बुंदेला सरदार होता है वो जो है जहांगीर के कहने पर अबुल फजल की मार्ग में ही हत्या कर देता है। जो जब वो दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ रहा होता है ना, <clears throat> तो जब बुंदेला सरदार के क्षेत्र से वो गुजर रहा होता है तो बुंदेला सरदार द्वारा सलीम की हत्या कर दी जाती है। ये लगभग 1602 की बात है। इसके बाद पिता पुत्र के बीच, मतलब कि अकबर और सलीम के बीच थोड़ा सा अनबन बना ही रहता है। 1604 में जब अकबर की माता हमीदा बानो बेगम की मृत्यु होती है, मतलब कि सलीम की दादी की, तो उस समय ये आगरा वापस आता है और इसको जो है समझाया बुझाया जाता है और मतलब बताते होंगे कि भाई तुम्हारे पिता के बाद तो तुमको ही सत्ता मिलना है, काहे के लिए इस तरह से उतावले हो रहे हो इस टाइप से। अच्छा, एक चीज़ और ध्यान रखेंगे, जो सलीम था ना, कई सारे लोग सलीम को अयोग्य मानते थे और सलीम के स्थान पर सलीम के बेटे खुसरो, मतलब कि जहांगीर, सलीम जहांगीर एक ही है ना, तो जो जहांगीर का जो बेटा था खुसरो, जो कि कछवाहा राजकुमारी मानबाई के गर्भ से उत्पन्न हुआ था, मानबाई। तो और मानबाई का भाई था मानसिंह, जो राजा मानसिंह था ना, जो अकबर के नवरत्नों में से एक था। तो जो राजा मानसिंह था वो अपनी बहन मानबाई के पुत्र खुसरो का समर्थन कर रहा था कि जो सलीम है, मतलब कि मानसिंह का जीजा भाई, वो तो शराबी है, तो वो चाह रहा था कि उसका जो भांजा है वो अकबर के बाद बादशाह बने। लेकिन बहुत सारे लोग ये बोल रहे थे कि भाई पिता के रहते बेटा कैसे अपने मतलब कि जो सलीम है वो तो भाई जीवित है ना, उसके स्थान पर कैसे खुसरो जो अकबर का पोता है वो बादशाह बनेगा। तो कई सारे लोग विरोध में थे और अंततः सलीम को ही उत्तराधिकारी बनाया जाता है। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे, सलीम पहला शहजादा था जो पिता के रहते सत्ता प्राप्ति का प्रयास किया था। और किस बादशाह के समय में ये घटना घटित हुई थी? तो अकबर के समय में ये घटना घटित हुई थी। एक और चीज याद रखेंगे, अगर कभी आपसे ये पूछा जाए कि सत्ता प्राप्ति के उद्देश्य से सबसे पहले मुगल काल में किस शहजादे की हत्या हुई, तो खुसरो की। खुसरो जो सलीम का बेटा था ना, उसको 1622 में उसके भाई खुर्रम जो शाहजहां के नाम से बादशाह बना उसने मार दिया था। क्योंकि जो खुसरो था ना, उसने अपने पिता सलीम के टाइम पर 1606 में जब सलीम बादशाह बन जाता है, जहांगीर बन जाता है, तो खुसरो जो है 1606 में विद्रोह कर देता है। और <clears throat> इसी समय फिर वो वाली घटना भी घटित होती है, जो खुसरो है वो पंजाब चला जाता है और वहाँ पर गुरु अर्जुन देव वो खुसरो को आशीर्वाद दे देता है कि भाई तुम जो है बादशाह बनोगे। और इससे जहांगीर काफ़ी गुस्सा हो जाता है, किसके खिलाफ? गुरु अर्जुन देव के खिलाफ, तुमने मेरे विद्रोही पुत्र को कैसे आशीर्वाद दे दिया। और जो जहांगीर है उसने फिर अर्जुन देव की हत्या करवा दी थी। तो ये चीज़ भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। उसके बाद जो खुसरो है ना, उसको जेल में डाल दिया जाता है और कहते हैं जहांगीर ने अपने बेटे खुसरो की आंखें तक निकलवा दी थी ताकि वो जो है आगे कुछ हरकत न कर सके। हालांकि बाद में उसको दया आ गया और उसने जो है उसका इलाज करने की कोशिश की, लेकिन उसमें उसको कामयाबी नहीं मिल पाई। और 1622 में जब खुसरो जेल में था, कारागार में था, कारागार में रहने के बावजूद भी खुसरो जो है काफ़ी प्रसिद्ध था, लोग उसको मानते थे। तो जो खुर्रम था, जहांगीर का दूसरा बेटा खुर्रम, खुसरो था, खुर्रम था, शहरयार था, परवेज था, ये सब जो है जहांगीर के बेटे थे। तो जो खुसरो है वो जेल में था, कारागार में था। तो खुर्रम को भय था कि ये जो है बादशाह न बन जाए, इसको उत्तराधिकारी न बना दिया जाए। तो खुर्रम ने क्या किया, 1622 में अपने भाई जो कि अंधा करवा दिया गया था उसकी हत्या करवा दी। तो पहला मुगल शहजादा जो कि सत्ता प्राप्ति के कारण मारा गया था वो खुसरो था। और किसने हत्या की थी या करवाई थी, तो शाहजहां ने करवाई थी, ध्यान रखेंगे, खुर्रम ने। और जब खुर्रम की बारी आई, मतलब कि जब जहांगीर बूढ़ा हो गया और जब उसके मरने का समय आ गया, तो जो शाहजहां था उसका जो ससुर था आसफ खां, आसफ खां जो कि जहांगीर का साला था, जहांगीर की पत्नी थी, थी ना नूरजहां, तो नूरजहां का भाई था आसफ खां, और आसफ खां ने अपनी बेटी का विवाह करवाया था किससे, खुर्रम से। तो जब जहांगीर की डेथ हो जाती है तो आसफ खान ने अपने दामाद को बादशाह बनाने के उद्देश्य से खुर्रम के अर्थात जहांगीर के दूसरे बेटों की हत्या करवा दी थी, जो शहरयार थे, परवेज थे और दूसरे काफ़ी सारे बच्चे थे, तो उन सब की हत्या करवा दी थी ताकि उसका दामाद खुर्रम वो बादशाह बन सके। इसके बाद जब शाहजहां बूढ़ा हुआ, फिर औरंगजेब, ये वाली बात तो आप लोगों को मालूम ही है, औरंगजेब दारा शिकोह के बीच किस तरह से लड़ाइयाँ होती है और औरंगजेब जो है अपने सभी भाइयों को रास्ते से हटा करके खुद बादशाह बन जाता है। तो ये तमाम चीज़ें आप लोग ध्यान में रखिएगा। वीडियो मेरे ख्याल से काफ़ी लंबा हो रहा है, आगे बढ़ते हैं, आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित करने वाला है। आ, ये आधुनिक भारत से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो दिया हुआ है स्थायी बंदोबस्त, सहायक संधि जोड़ी मिलाना है। तो स्थायी बंदोबस्त ये किसके द्वारा लाया गया था? तो ये भूमि सुधार वाला था, मतलब भू राजस्व व्यवस्था से संबंधित है स्थायी बंदोबस्त। तो ये लाया था कार्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में। कार्नवालिस का कार्यकाल सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे तक था और इसने जो है भारत में, मतलब कि बंगाल प्रांत में, क्योंकि बंगाली उस समय इनके अधिकार में था, बंगाल बिहार उड़ीसा, तो बंगाल बिहार उड़ीसा क्षेत्र में भू राजस्व वसूल करने के उद्देश्य से स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को लागू किया था। इस व्यवस्था के तहत क्या था कि जो जमींदार थे उनको भूमि का स्वामी मान लिया गया और जो किसान थे वो जमींदारों के रहमों कर्मों पर छोड़ दिया गया। तो इसको जो है जमींदारी व्यवस्था भी बोला जाता है, साथ ही साथ इसको इस्तमरारी व्यवस्था के नाम से भी जाना जाता है। तो कार्नवालिस सत्रह सौ तिरानवे में इस व्यवस्था को शुरू किया गया था। सहायक संधि लॉर्ड वेलेजली, लॉर्ड वेलेजली जिसका कार्यकाल था सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच तक, तो इसने जो है सत्रह सौ अंठानवे में सहायक संधि की प्रणाली को लागू किया। क्या था ये सहायक संधि? तो ये जो सहायक संधि है ये भारत के जो राज्य थे उनके साथ आ, मतलब उनको अपने नियंत्रण में लेने के लिए एक कहना चाहिए अंग्रेजों का एक जाल था, एक चाल था, जो भी कहो। तो ये जो है भारतीय राज्यों पर दबाव डालते थे कि भाई आप लोग जो है हमारे साथ संधि करो, ये संधि सहायक संधि होती थी, संधि करो, इसके तहत आपको बहुत फायदे होंगे। क्या क्या था? फायदा नंबर एक कि आपको जो है अपने राज्य की सुरक्षा की कोई टेंशन नहीं, हमारी सेना आपके राज्य में रहेगी, उसके खर्चे के लिए बस आप आ, कुछ पैसा दे दो या अपने राज्य का कोई क्षेत्र दे दो, अब बदले में हमारी सेना आपके राज्य में रहेगी आपकी सुरक्षा के लिए। तो इससे क्या हुआ, जो भारत के जो राज्य है उन्होंने अपनी सेना को बाहर कर दिया और अंग्रेजी सेना अपने यहाँ रख लिया। इसके बाद बोला गया कि आपकी जो विदेश नीति है वो हम संभालेंगे, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, दूसरे देशों के साथ संधि करना है, दूसरे देशों के साथ युद्ध करना है, वो सारे मामले हम देखेंगे, आपको जो है चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो ये होता था। दूसरा अगला शर्त ये होता था कि आप जो है दूसरे यूरोपियों को अपने यहाँ नौकरी नहीं दोगे, केवल और केवल अंग्रेजों को दोगे। इसके अलावा ये बोला गया कि आपकी राजधानी में एक ब्रिटिश रेजिडेंट रहेगा, ब्रिटिश अधिकारी, मतलब एक ब्रिटिश रेजिडेंट हमारा मतलब एक एजेंट के रूप में आपके दरबार में रहेगा। तो ये तमाम शर्तें जो है थोपी जाती थी सहायक संधि के तहत। और भारत का जो पहला राज्य जिसने सहायक संधि को स्वीकार किया वो था हैदराबाद। हैदराबाद का जो निजाम था उसने पहले सबसे पहले सहायक संधि को स्वीकार की सत्रह सौ अंठानबे में। और उसके यहाँ पहले ना फ्रांसीसी सेना रहा करती थी, तो उसने फ्रांसीसी सैनिकों को भगा दिया और छह ब्रिटिश छह मतलब कि ब्रिटिश सेना की छह बटालियनें अपने यहाँ रख ली। उसके बाद हड़प नीति की बात करूँ तो ये डलहौजी द्वारा शुरू किया गया था। डलहौजी जो कि 1848 से 1856 तक भारत का गवर्नर जनरल रहा, तो इसने 1848 में हड़प नीति को शुरू किया था। इसके तहत क्या था कि आ, ऐसे राज्य जिनके कोई उत्तराधिकारी ना हो, मतलब कि किसी राजा का कोई पुत्र नहीं है, तो उस दशा में उस राज्य का विलय ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के क्षेत्र में कर दिया जाएगा। तो सतारा पहला राज्य था जिसका कि हड़प नीति के तहत ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया गया। इसके बाद झांसी, नागपुर जैसे राज्यों का भी वैध उत्तराधिकारी न होने के कारण ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया गया। उसके बाद सती प्रथा, सती प्रथा ये विलियम बेंटिक से संबंधित है। विलियम बेंटिक जिसने भारत में सती प्रथा जैसी कुप्रथा पर रोक लगाने का प्रयास किया था, इसने सतु सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया और कोई भी व्यक्ति किसी महिला को, किसी स्त्री को सती होने के लिए बाध्य करेगा तो उसको मानव वध के समान माना जाएगा। तो ये जो है आपका विलियम बेंटिक से संबंधित है। उन्नीस अठारह सौ उनतीस में इसने सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाया था। तो क्या होगा आपका आंसर देख लेते हैं, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, ये आपका आंसर होगा, तीन चार एक दो स आपका आंसर होगा। इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको, आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए और किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो या फिर मेरे द्वारा जो भी जानकारी दी गई उसमें अगर आप लोगों को डाउट लगता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसको सॉल्व कर सकूँ। वीडियो को जितना हो सके उतना आप लोग शेयर कर दिया करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।